रोजाना सुबे, खाली पेट लो, जिन्दगी भर, नसों में ब्लोकेज, जोडों का दर्द कभी नहीं स्ताएगा हडियां आपकी वज्जर के समान मजबूत हो जाएगी सरीर की 300 बिमारियां होंगी दूर वात, पित और कप से जुड़े सभी तरहें के रोगों के लिए काल है ये चमतकारी ओस्ती खाने के एक दिन बाद से ही आपको इसका असर दिखाई देगा नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज की इस वडियो में हम आपको ऐसी चमतकारी ओस्तियों के सेवन की विदी के बारे में बताएंगी दोस्तों जिनका प्रियोग करके आप अपनी पूरे सरीर को बिलकुल निरोगी वना सकते हैं और अपने सरीर की हर त्रहें की बीमारी का इलाज कर सकते हैं दोस्तो इन तीन समगरियों का सेवन करके आप अपने सरीर की 300 बीमारियों से बचे रहेंगे यानि हर एक उस्ती हर एक समगरी 100 बीमारियों पर भारी है दोस्तो वात, पित और कफ से जुड़े दोस दूर हो जाएंगे और दोस्तो हमारे सरीर में जो भी बीमारी होती है उसके पीछे वात, पित और कफ का दोस ही होता है यानि इन तीनों के जब ये तीनों imbalance होते हैं तब हमारे सरीर में बीमारियां जनम लेती हैं और ये जब तीन सही रहेंगे तब आपको कोई भी बीमारी नहीं होगी दोस्तों इन तीन सामगरियों का सेवन करके आप डाइबटी जैसी बीमारी को कंट्रोल में रखसा पाएंगे मुटापे को कारगर तरीके से इलाज कर पाएंगे अपने पेट की चरबी को मक्खन की तरहा पिंगला हड़ियों की कमट्रोल में की अगान ही हमें मैक्सिमम जोड़ों और घुटनों के दर्द की समस्या होती हैं दोस्तों आपकी नसों की ब्लोकेष खुल जाएगी खून में बुरे कोलोस्टोल की समस्या नहीं होगी आपका कोलोस्टल लेवल सही होगा आपके खून की या आपके आसपास भी नहीं आएंगी पेट के रोगों का कारगर इलाज है पेट में गैस, कबज और एसलिटी के समस्या दूर हो जाएंगे और ऐसा होगा इन तीन समगरी के सेवन से तो चलिए पहले आपको बताते हैं कि ये तीन समगरी है क्या-क्या उसके बाद आपको बताएंगे कि आपने इनका सेवन करना कैसे है तो चलिए दोस्तो इसमें जो पहली मुखे समगरी है वह है दोस्तो अजवाइन दोस्तो अजवाइन में प्रोटीन, फैट, फाइबर और मिननल जैसे कैल्सियम, फासफोर्स, आईरन, भरपूर मातरा में होते हैं जो आपकी सेहद के लिए बहुत अधिक उपियोगी है दोस्तो अजवाइन का सेवन करने से सर्दी जुखाम, बहती नाक और ठंड से आपको तुरंत निजात मिलती है इसमें भरपूर मातरा में एंटिक्सेंट होते हैं जो आपके सरीर की बहुत सारी बेमारियों का इलाज करते हैं ये च्छाती में जमा कप से आपको छुटकारा दिलाते हैं और दोस्तो अजवाइन का सेवन बहुत अधिक जमतकारी है अब जानते हैं कि आपने अजवाइन का सेवन करना कैसे है उसके बाद बताएंगे इनकी टाइमिंग के बारे में आपको दोस्तो अजवाइन का सेवन आपने क्या करना है एक चमच अजवाइन लेकर आपने रात भर के लिए एक गिलास पानी में भीगोकर आपने रखते नहीं है और सुबह खाली पेट दोस्तों आपने उस अजवाइन के पानी को उबालना है और उबालकर उसका सेवन करना है हलका गरम ही आपने सेवन करना है आप उसमें आपने सवाद के लिए सहद का प्रयोग भी कर सकते हैं यदि आपको डायपटीज की समस्या नहीं है तो इस तरीके से आप इसका सेवन कर सकते हैं और ये सेवन आपने सुबह खाली बीट कर सुबह का दूद तो आपने कभी न कभी पिया होगा यह आपकी यादास्त को बढ़ाता है सुबह में कैल्सियम, सोडियम, आईरन, पोटासियम जैसे खनिज भरपूर मातरा में पाई जाते हैं दोस्तो और वैसे भी बहुत सारी बीमारियों का इलाज करने में सुबह कारगर ओस्ती की तरहें काम करती है या आपके पेट की चर्वी को कम करना हो आखों की रोशनी को बढ़ाना हो या दिल की बिमारियों का इलाज करना हो दोस्तो ये कारगर ओस्ती की तरहें काम करती है अब जानते हैं कि आपने इसका सेवन करना कैसे दोस्तो सेम आपने सौंफ के साथ करना है एक चमच सौंफ का आपने रात भर के लिए एगलास पानी में भीगो कर रख दीना है और सुबे खाली पेटा आपने पानी को भी पी लेना है और उन सौंफ के दानों को भी चबा चबा कर खा लेना है एक तो तरीका यह हो गया दूसरा जब भी आप खाना खाएं खाना खाने के आदे घंटे बाद आप सौफ जरूर जबाएं सौफ के साथ थोड़ा सा गुण यह हो गई दूसरी समगरी अब जानते हैं तीसरी समगरी यहवाने मि दोस्तो तीसरी है जीरा दोस्तो जीरा एक बहतरीन एंटियोक्सेंट है और साथ ही यह सूजन को कम करने और मासपेसियों को अराम पहुचाने में भी बहुत अधिक कारगर हैं दोस्तो इसमें फाइबर भरपूर मातरा में पाए जाता है यह है आईरन, कोपर, कैलसियम, पोटासियम, मैगनीज, जिंक वैं मैगनीशियम जैसे मिननल का भी अच्छा सोर्स है इसमें विटामिन E, A, C और B कॉंपलेक्स जैसे विटामिन भी खासी मातरा में पाए जाते हैं दोस्तो यदि आपको खून की कमी की समस्य है या आपको मुटापे की समस्य है तो यह बहुत कारगर होसती है, हड्यों को मद्बूत बनाने का काम भी करती हैं, क्योंकि यह कैलसियम का भी खजाना है दोस्तो आपने जीरी का सेवन कैसे करना है अपने जीरी को भी एक चमच जीरा रात को एक गलास पानी में भीको कर रखती है आपने उस जीरी के पानी को सुबह खाली पेट उबालने है और उबालने के बाद आपने यदि इसमें सुवाद के लिए आप सहध मिलाना चाहें तो मिला सकते हैं आप सहद डाल कर इसका सेवन कर सकते हैं ये भी काम अपने सुबह ठाली बेट करना है अब हो गया कि आपने इंटीनों का सेवन करना कैसे है तो दोस्तों आप एक वीक तो सेवन करेंगे अजवायन और सोंफ अगर आप सोंफ पानी में डाल कर सेवन करना चाहते ह जैसे पहले वीक आपने अजवायन का सेवन किया, दूसरे वीक आपने सौफ का सेवन किया, तीसरे वीक आपने जीरी का सेवन किया, तब आप इस तरीके से सेवन करें, यह आप दो चीजों का एक साथ सेवन कर सकते हैं कैसे, अजवायन आप सुबे लें और जो सौफ है वो आ पहले दिन से ही ये नुस्खा आपको अपना असर दिखाएगा और आपको अपने सरीर में महसूस होगा, आखों की रोशनी को बढ़ाएगा, पेज की चरवी को कम करेगा, डाइबटीज को कंट्रोल करने का काम करेगा, दिल की बीमारियों से बचाएगा, हडियों की कमजोरी को दूर करेगा, वात पीत और कपकभी कारगर इलाज है, तो दोस्तों देर किस बात की हैं, आप भी इस नुस्खे को आज ही अपने घर पर बनाएं, और इस नुस्खे का परियोग करें, और अपने सरीर की बीमारियों से चुपकारा पाएं, तो दोस्तों यह थी हमारी वेडियो की नोटिफकेशन आते रहे धन्यवा दोस्ते